Hello everyone, welcome to our YouTube channel government jobs corner. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि 11th class का रिवॉल्यूशन का रिज़ल्ट कब तक आएगा। देखो, सिंपल सी बात मैं बताऊँ तो आप अगर आपका रह गई है बुक, मतलब रेगुलर में जो आपकी रह गई है, तो आप Biannual का भी फॉर्म लगाया आपने, तो प्लीज़ हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, Biannual की आप तैयारी कर दीजिएगा। कर दीजिएगा नहीं, करिएगा, क्योंकि आपके पेपर जो हैं आज से स्टार्ट हो गए हैं और फिर दो तीन दिन बाद तो और किसी का होगा। तो ऐसा रिवॉल्यूशन के रिज़ल्ट पे वेट मत कीजिए कि मेरा रिज़ल्ट आएगा, मैं क्या पता पास हो जाऊं। बड़ों को लग रहा होगा ना एक दो नंबर है पास हो जाऊंगा तो Biannual में देना नहीं पड़े। हम्म, भाई ये बहुत बड़ी गलतफहमी है आपकी, मैं बताता हूँ आपको क्यों। मैक्सिमम स्टूडेंट्स जो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का रिवॉल्यूशन का रिज़ल्ट आया है उसमें मैक्सिमम स्टूडेंट्स का नो चेंज आया है। मतलब जितने जैसे सेम पहले थी वैसे ही बाद में कोई किसी का पास हुआ है, भगवान उनका भला करे, पर जो बाद में जिनका नो चेंज आया है उनको अगर उन्होंने तैयारी नहीं की होगी Biannual में तो Biannual में फिर से रह जाएंगे, और अगर रह गए तो आपका जो है पूरा का पूरा ईयर वेस्ट हो जाएगा। और अगर आपने प्रोविजनल में एडमिशन करवा के रखी है अपने स्कूल्स में, वो कैंसिल ऑटोमेटिकली कर दी जाएगी। इसीलिए देखो, अगर अभी आप Biannual में रीअपेयर आते हो, आपको नेक्स्ट ईयर आज आज दोबारा से 11th class के ही पेपर देने पड़ेंगे। इसीलिए मैं बता रहा हूँ तैयारी अपनी तेज़ कर लीजिएगा। देखिए तैयारी अभी तो तेज़ क्या ही कर सकते हैं, मैं बताता हूँ क्यों। क्योंकि बचे हैं कुछ दिन, किसी के पास पाँच दिन होंगे, किसी के पास दस, किसी के क्या करना क्या है। सबसे पहले आप जैसे दो हज़ार चौबीस में जो एग्ज़ाम्स हुए हैं मार्च में, वो उठाओ। पिछले साल जो Biannual में उठा हुए हैं वो पेपर कहीं से इकट्ठा करो। फिर पिछले साल के रेगुलर के पेपर उठाओ। ये तीन तो मिनिमम कम से कम पेपर उठाओ, जो भी सब्जेक्ट है आपका उसके, उसको एनालाइज करो। बुक तो होगी, अगर बुक नहीं है तो भाई क्या ही बोल सकता हूँ। तो उसमें एनालाइज करो सिलेबस वाइज कि कहाँ से कौन सा क्वेश्चन चढ़ रहा है, और सबों को एनालाइज मत करो, करने का समय भी नहीं है। आप जाओ सीधा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस पे, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन पे जाओ और मतलब उनको एनालाइज करो कहाँ से चढ़ रहा है हर बार, इस चैप्टर से ही चढ़ रहा है, क्योंकि चढ़ता तो वहीं से है सैम। JKBOSE में ऐसा नहीं यहाँ से पूछा कल को अगले सैम हर चैप्टर से पूछ रहा, आप एनालाइज करके तो देखो एक बार, और जब आपको पता चल जाए तो आप जो है उस चैप्टर को पानी में घोल के पी लीजिएगा। हाँ, मतलब अच्छे से तैयारी कर लीजिएगा। बाकी ये जो एग्ज़ाम की टिप्स हैं ये कुछ छोटी छोटी माइन्यूट सी टिप्स हैं। अगर आपने थोड़ा सा मतलब ऐसे बेसिक आपको पता है, और मैं एटलीस्ट आपको रिकमेंड करूँगा कि चालीस से पचास नंबर, देखो सत्तर का होगा किसी का, किसी का सौ का भी हो सकता है, किसी का साठ का है, तो सत्तर से सौ नंबर अपने सत्तर से जो सौ नंबर हैं वो आप तो अभी तैयार नहीं कर सकते हैं। इसीलिए आप एटलीस्ट चालीस से पचास नंबर अपने तैयार कर लीजिएगा। मिनिमम तो मैं बोल लूँ पैंतीस से चालीस आपको अपना आना चाहिए जब आप पेपर देने जाएं तो। वो आपको कैसे पता चलेगा? प्रीवियस ईयर पेपर को एनालाइज करके कि कितना चढ़ रहा है कितना नहीं, और इससे पैंतीस से चालीस नंबर मेरे आ जाएंगे, क्योंकि उससे कम जाओगे और आपका जो भरोसा है, मैं जानता हूँ आपका भरोसा कहाँ पे होगा, मैक्सिमम स्टूडेंट्स को होगा, चीटिंग होगी। अगर नहीं हुई भाई गलत फंसाओगे और पूरा एक ईयर वेस्ट हो जाएगा, इसलिए कर लो तैयार। बाकी यही टिप्स थी। अब करते हैं रिवॉल्वेशन रिजल्ट के बारे में थोड़ी सी डिस्कशन। देखो रिज़ल्ट जो है कभी भी आ सकता है। देखो टेंथ का जो था चौबीस को आया था, चौबीस अगस्त, और बाईस अगस्त को आया था ट्वेल्थ का। दो दिन का गैप था। तो मेरे को भी लगा था कि ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम नेक्स्ट वीक के एक दो तारीख को आ जाएगा, पर नहीं आ रहा है। इसमें करें क्या अब हम? करना कुछ नहीं है, बायनुअल की तैयारी करो, क्या पता नो चांस देखने को मिले। रिवॉल्यूशन रिजल्ट को एक हिसाब से आप भूल जाओ, बाद में अगर इनके पास होते तो क्या दिक्कत है, फिर दो पेपर भी तो दे के रखा है ना आपने, बोलोगे मेहनत तो पड़ी, अरे भाई इतनी सी मेहनत कर लो। बाकी यही है आज की वीडियो, ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ। किताब खोलो, तैयारी करना शुरू कर दो, रिवॉल्यूशन के रिज़ल्ट का वेट मत करो। धन्यवाद।